हेलो अब्रिवन तो कैसे आप सभी आई होप आप सभी स्टूरेंट ठीक होंगे तो मैं विबेक आपका फिर से सौल्ट करता हूं आपके लिए परिवाग कॉलेज अपडेट्स में तो देखिए आज हम डिसकस करेंगे स्कूल ऑप अपडेट्स के लिए मतलब अगर आप सोल से बीए प्रोग्राम या बीकॉम या ग्रेजुशन करना चाहते हो तो उनकी जो अपडेट्स में आपको दूँगा क्योंकि ऑफिसल अपडेट आ चुका है तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आप सभी को मैं बताना चाहूंगा कॉलेज अपडेट्स एक ऑफिसल चैनल है जो कि सोल से रिलेटेट्स सारी इंफोमेशन आपको प्रोगाइड करवाता है तो बूलना नहीं है जैसी आपको भी वीडियो आप देख रहे हो उसस आपको मैं कुछ इंफोमेशन दे दू सोल जिसे स्कूल ओपर लर्निंग कहा जाता है यह दिल्ली यूनिवर्सिटी का ही पार्ट है इसके अंदर बो स्टूडेंट लेते हैं या तो जो रेगुलर में नहीं जाना चाहते क्योंकि इस साल तो बहुत एड़िशन होंगे दो लाग का टार्गेट रखा गया इस बार तो इस साल या तो वो रेगुलर में नहीं जा पाएंगे या ऐसे स्टूडेंट जो चाहते हैं कि हम ग्रेजूशन भी करें और और हम कोई जॉब भी करें तो सोल से बैस्ट कॉलिज आपके लिए कुछ नहीं है एक तो इसमें आपक को पता होगा ग्रेजूशन कितना बड़ा नाम है यू जी यानि अंडर्ग्रेजूट तो पहले तो मैं आपको कुछ इन्फोर्मेशन दे दूँ अगर आप सोल से एडविशन करना चाहते हो तो आपको इसमें सिर्फ पांच कोर्सिस करने का ही मौका मिलेगा पांच कोर्सि सिए इसके अंदर ग्रेजूशन के लिए इसके अलाबा इसके अगर आप बीसी करना चाहते तो बीसी के अंदर नहीं है एंबीए करना चाहते एंबीए नहीं है बीए करना चाहते बीए नहीं से बीए प्रोग्राम और बीकॉम और ओनर्स के तीन कोर्सिस है ठीक है तो अब परस्ट के फर्स्ट वीक के बीच में शुरू हो जाएगा उसके बाद वह फाइल यूजी सी के पास भेजी जाएगी उसके बोर्ड डारेक्टर उसको भेजेंगे ऑपन बोर्ड के पास जब महां से मंजूरी मिलेगी दैन आपके जो फूरू हो जाएगे तो कुल मिलाके बात कि यह आपके जो एड़ी सने तभी आपके सुरू होंगे जब आपका रेजल्ट क्वेल क्लास का आ जाएगा तो टैंस लेने की जायरोद नहीं अभी आपके पेपर भी चल रहे होंगे तो पेपर दीजिए रिजल्ट आने दीजिए उसके बाद ही सोल अपने एड़ी से सु कि 12 पास आउट हो जाएगी उसके 15 दिन बाद आपको मिल जाएगी जैसी एड़ी से स्टार्ट हो जाएगा हम आपको अपडेट कर देंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेए थैंक्यू सो मच